Hi friends, welcome to my YouTube channel. ये मेरा मॉड्यूल फोर चल रहा है जिसमें मैं site to site कनेक्शन के ऊपर टॉपिक मेरा है और Sophos firewall version 18.5 ET803 ये मेरा मॉड्यूल फोर है, जिसके अंदर मैंने आ, मेरा जो आज का मेरा जो टॉपिक है, यहाँ से मैं हाईलाइटर ओपन कर लेता हूँ गाइस। मेरा लास्ट दो वीडियो मैंने site to site connection मेरा वीडियो ये ऑलरेडी मैंने अपलोड कर दिया है। S S L V P N overview और कॉन्फ़िगरेशन ये भी वीडियो मेरा ऑलरेडी अपलोड मैंने कर दिया है। आज का मेरा जो टॉपिक है IPsec VPN, IPsec VPN policy कैसे हम बनाते हैं, विजार्ड्स क्या क्या है, कॉन्फ़िगरेशन कैसे करते हैं, दिस टॉपिक्स के ऊपर आज का मेरा ये वीडियो है। तो देरी बिना किए हुए चलिए शुरू करते हैं। तो IPsec VPN, तो IPsec VPN policy security parameter use to establish and maintain the maintain the VPN connection. IPsec VPN में गाइस होता ये है कि जब हम ऑफिस टू ऑफिस जब टनल क्रिएट करते हैं तो टनल 256 बिट का इंस्क्रिप्शन लगता है, उसमें एक पासवर्ड प्रेस की रहती है और सर्टिफिकेट बेस्ड होता है। तो इतने एल्गोरिदम और पासवर्ड के थ्रू प्रोटेक्टेड रहता है और जिसमें security two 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 sixty four two fifty four bit का इंक्रिप्शन लगता है, जिससे हमारा डेटा सिक्योर होता है। यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन भी है कि both side of the VPN tunnel must allow the same settings. तो इसका मतलब गाइस ये होता है कि हम जब दो ऑफिस को एक दूसरे से कनेक्ट करते हैं, लाइक दिल्ली और मुंबई, तो दिल्ली और मुंबई के बीच में जब दोनों टनल हम क्रिएट करेंगे तो जो दिल्ली साइड में कॉन्फ़िगरेशन आएगा वही कॉन्फ़िगरेशन हमको मुंबई साइड में भी करना पड़ेगा। अदरवाइज अगर हम आप कॉन्फ़िगरेशन मिसमैच होगा तो दोनों फायरवॉल एक दूसरे से पेयर नहीं होंगे। There are numbers of policy provided of the box. तो ये पॉलिसीज हैं। अगर मैं जैसे आपके पास सोफोस का फायरवॉल है तो आप सोफोस के लिए डिफ़ॉल्ट पॉलिसी और डिफ़ॉल्ट पॉलिसी ये पॉलिसी आपको अप्लाई कर सकते हैं and default branch policy apply कर सकते हैं and default head office policy. अगर मैं आपको L two P connection L T L two P V P N करना है तो इसके लिए यहाँ पे आएगा। और अगर आपके पास दूसरा डिवाइस है, जैसे एक साइड पे आपका सिस्को लगा है, एक साइड पे आपका सोफोस लगा है, तो आपको K L one V version two use करना पड़ेगा। तो यहाँ पे IPsec जो VPN है इसका विजार्ड है। सबसे पहले जब आप वर्जन 18 में जब IPsec पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको वहाँ पे विजार्ड पे जाएंगे। अगर मैं जब इनिशिएट लेवल पे जब फॉर्मेट करते हैं डिवाइस को, उस टाइम का ये कॉन्फ़िगरेशन है। तो VPN कनेक्शन विजार्ड, जिसके अंदर आप जैसे क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको वैन आईपी सेलेक्ट करना पर local WAN port, WAN port select करना है। आपको यहाँ पे आपका नेटवर्क देना है, आपका लाइन का नेटवर्क क्या है, उसके बाद डी डी एन एस और आप डी एन एस जो भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं, यहाँ पे सोफोस का डी एन एस है तो आप एट डॉट एट यूज कर सकते हैं या ईमेल सेलेक्ट कर सकते हैं, डिपेंड्स ऑन your requirement. तो यहाँ पे step by step guide for creating IPsec VPN. IPsec VPN policies are configured in configured VPN IPsec connection. तो आगे हम चलते हैं। जब आप आप जनरल जब जनरल सेटिंग्स में आएंगे तो यहाँ पे हमको नेम देना पड़ता है।
और यहाँ पे आईपी वर्जन सेलेक्ट करना पड़ता है कौन सा आईपी वर्जन है, और यहाँ पे आप एक्टिवेट ऑन सेव या क्रिएट रूल, फायरवॉल रूल, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो फायरवॉल रूल क्रिएट कर देगा। अब यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आप कुछ भी डाल सकते हैं, आपको जो रिक्वायरमेंट है। और कनेक्शन टाइप में साइट टू साइट हमको रखना है, मतलब office to office, head office to branch office, इस टाइप का हम मतलब इसका मीनिंग होता है। तो यहाँ पर हम साइट टू साइट रखेंगे। गेटवे में हम इसको रिस्पॉन्ड ओनली रखेंगे, ये हमारा हेड ऑफिस में रहेगा। नेक्स्ट आते हैं। अब मैंने इंक्रिप्शन बोला था, हमने यहाँ पे policy I K V two use किया है, हमने पॉलिसी लिया है, वहाँ पे डिफॉल्ट पॉलिसी ऑलरेडी बहुत सारी रहती है। अभी मैंने यहाँ पे आपको बताया था, ये पॉलिसी की मैं बात करूँगा, these are policy default automatically created रहता है जब आप Sophos firewall कॉन्फ़िगर करते हैं, ऑटोमेटिकली बाय डिफॉल्ट आता है। अब यहाँ पे ऑथेंटिकेशन टाइप में प्रेस की है। अब प्रेस की आप जो है ये करीब 20 से 25 वर्ड्स का होता है, जिसमें अल्फ़ाबेट, न्यूमेरिकल, कैपिटल, मतलब एक सेंटेंस टाइप का आप कोई पासवर्ड बना लीजिए, उसको कॉपी पेस्ट कर दिए। अब ये जो पासवर्ड ये दोनों साइड में लगेगा, लाइक आप दिल्ली वाले फायरवॉल में जब कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो यही पासवर्ड डालना पड़ेगा, जब मुंबई वाले फायरवॉल को कॉन्फ़िगर करेंगे तो भी यही पासवर्ड डालेंगे, नहीं तो दोनों मैच नहीं होगा। और फिर हम यहाँ पे रिमोट रिमोट सेटिंग पे आ जाते हैं। तो रिमोट सेटिंग में हमारा यहाँ लोकल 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 गेटवे है, ये हमारा जिस जिस एंड पे आपका फायरवॉल लगेगा उस एंड का आपका टोटल सेटिंग है। लिसनिंग इंटरफेस हमारा पोर्ट भी है, जहाँ से हमारे पोर्ट लाइन पोर्ट पे कनेक्शन आएगा। और लोकल आईडी में हमने डीएनएस रखा है और यहाँ पर हमने डीएनएस ये डाल दिया है, और लोकल सबनेट लोकल सबनेट यहाँ पर हमने दे दिया। अब ये रिमोट साइट मतलब ये आपका हेड ऑफिस का है, डिटेल्स हो गया, जो फायरवॉल है अभी हम कॉन्फ़िगर करें हेड ऑफिस का है। अब ये ब्रांच ऑफिस में हम बात करें तो रिमोट गेटवे मतलब जो रिमोट लोकेशन पे फायरवॉल है, तो यहाँ पर रिमोट गेटवे में हमारे पास पब्लिक आईपी नहीं तो हमने स्टार डाल दिया। डीएनएस में हमने डीएनएस रखा, रिमोट गेटवे में हमने ये यहाँ पे भी सेम रखा है, रिमोट गेटवे में भी और लोकल आईडी में भी सेम रखा। अगर हम दोनों सेम नहीं रखेंगे तो भी फायरवॉल पेयर नहीं होगा। और उसके बाद न्यूयॉर्क का हमने रिमोट नेटवर्क का सबनेट यहाँ रख दिया है और हमारे लोकल नेटवर्क के सबनेट है। तो इतना आपको करना पड़ेगा। इस ये फील्ड में जिस एंड पे आप फायरवॉल को लॉगिन करेंगे उस एंड में लोकल गेटवे आ जाएगा, और जिस फायरवॉल को आप लॉगिन नहीं किए दूसरे एंड का जो डिवाइस है वो रिमोट गेटवे में आएगा। इतना आपको ध्यान देना है। जैसे अब यहाँ पे बात करूँ मैं तो ये आपका हेड ऑफिस हो गया, ये ब्रांच ऑफिस हो गया। अब ये टनल बनेगा इंटरनेट के थ्रू, ये टनल क्रिएट होगा सेपरेटली। ये टनल को 256 बिट का इंक्रिप्शन लगा रहेगा ताकि इसको कोई मतलब सिक्योरिटी के लिए जो वीपीएन की सिक्योरिटी साइट टू साइट उसके उसके अंदर ये सिक्योरिटी आती है। तो हमारा देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये Sophos firewall है, यहाँ पे हमारे ये एंड पॉइंट डिवाइसेस हैं, एक one ninety two sixty sixteen dot one ninety two one sixty eight two dot zero series twenty four का है और एक one ninety two one sixty eight sixteen dot zero. ये हमारे रिमोट रिमोट डिवाइस है, लाइक मतलब ये दिल्ली है और ये बॉम्बे है, यहाँ पे सर्वर्स है और एंड पॉइंट है। तो ये दोनों कनेक्ट होंगे इस हेड ऑफिस के फायरवॉल से।
अब जब हम क्रिएट करते हैं टनल तो उसके अंदर कैसे कैसे होता है, जो मैंने अभी आपको यहाँ पे बताया था थोड़ा टाइम पहले, उसी को हमने स्नैपशॉट में क्रिएट किया हुआ है। तो क्रिएटिंग द वीपीएन टनल, सबसे पहले आपको फायरवॉल में लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद वीपीएन में जाना है। वीपीएन में जाने के बाद आईपीसेक पे क्लिक करना है। आईपीसेक में आप यहाँ पे कुछ भी नाम दे सकते हैं, डिपेंड्स ऑन your requirement. और यहाँ से आप डुअल कर सकते हैं। अभी हमने यहाँ पे डुअल रखा है, I P four I P six रखा। आप यहाँ पे अगर हम I P four चला रहे हैं तो I P four रख लीजिए, I P six चला रहे तो I P six रख लीजिए। और यहाँ पे आप टनल में हमने टनल, टनल इंटरफेस रखा हुआ है। यहाँ पे आप साइट टू साइट या जो भी आप अपना नाम दे सकते हैं, यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको क्रिएट करना पड़ेगा। फिर यहाँ पे गेटवे टाइप हमने रिस्पॉन्ड ओनली रखा हुआ कि यहाँ से रिस्पॉन्ड होगा। अब यहाँ पे हमने ऑथेंटिकेशन में आ गए, इंक्रिप्शन जो हमने पहले प्रीवियसली बताया, ऑथेंटिकेशन में हमने प्रेस की रखा है और यहाँ पे हमने एक पासवर्ड दे दिया है। अब नेक्स्ट टाइम पे आते हैं गेटवे। अब गेटवे हमने लोकल गेटवे हमने ये डिटेल्स फिल कर दी है, हमारा ये पब्लिक आईपी है और यहाँ पे हमने सिलेक्ट रिमोट आईडी में यहाँ एट डॉट एट आप कोई भी रख सकते हैं और रिमोट गेटवे का ये डिटेल हमारा हो गया। यहाँ पे दिया भी है you can not use wizard use a wild card when creating the tunnel interface और you do not have specify the local and remote network for the tunnel interface. ठीक है, तो अब यहाँ पे हमने जोन में आ गए कि जनरल में, यहाँ पे हमने वीपीएन हमारा बन गया, यहाँ पे हमने नेटवर्क दे दिया, हमने इंटरफेस में जाके हमारे वीपीएन हमने नेटवर्क दिया हुआ है और आईपीएस एक वर्जन है, यहाँ पे हमने एक नेटवर्क सेलेक्ट कर लिया जोन से जाके। अब उस जोन को हमने यहाँ पे configure route based send traffic over the tunnel. अब आप H D WAN, policy route, dynamic route, static route, आपको जो ऑप्शंस हो आप उसमें सेलेक्ट कर सकते हो, उस प्रकार से आपको उसको कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो गाइस बस इस वीडियो में मुझे इतना ही आप लोग को बताना था। अगर हम इसमें कुछ प्रॉब्लम हो तो ऑलरेडी मैंने इसके रिलेटेड बहुत सारे वीडियो अपलोड किए हुए हैं, आप जाके उसको देख सकते हैं। अगर हम किसी को कहीं भी प्रॉब्लम होता तो मुझे कमेंट कर सकता है। लेकिन गाइज मैं आप लोगों से एक ही चीज़ कहूँगा कि आप लोग मुझे हमेशा ईमेल पे कम्युनिकेशन करिए और जिसको कोई भी प्रॉब्लम आती हो मेरे ईमेल आईडी मैंने ऑलरेडी शेयर किया हुआ है, आप उसको देख लीजिए और उससे मुझे कम्युनिकेशन करने की ट्राई करिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।